लोगों के हक और अधिकार के लिए लड़ती रही हैं, उनके लिए संघर्ष करती रही हैं। ऐसे दलों में मैंने काम किया है। भाजपा के अंदर जो प्रत्याशी आए हैं, आप पहले उनके बारे में जान लें। भाजपा ने तीसरी बार अपने उस प्रत्याशी महोदय को उतारा है। पार्टी में सिर्फ तानाशाह चल रहा है और हर तानाशाह को एक यस मैन की जरूरत होती है और इसी यस मैन के कारण तो वो सर्वप्रथम उन्होंने टिकट प्राप्त की है। दूसरा, उनका 10 वर्ष का आप कार्यकाल देख लें तो भारत सरकार की जो योजनाएं थी जिसके तहत सांसद अपने कुछ गांवों को गोद लिया करते थे, उनका विकास करते थे, उन 10 वर्षों में आज तक उन गांवों का विकास वो नहीं कर सकते। अभय जी को आप देख लीजिए, आज जिनका ये भरोसा नहीं कि वो कब तक कांग्रेस में रहेंगे और कब भाजपा ज्वाइन कर लेंगे या कब कौन सी दल में पहुंच जाएंगे। आज जनता उनसे ये उम्मीद कर रही कि वो संविधान बचाएंगे और संविधान के हक और अधिकार के लिए संघर्ष करेंगे, लोगों के लिए आवाज उठाएंगे। पार्टी ने किसी बाहरी व्यक्ति को प्रत्याशी बनाया है। आज तीनों दलों के पदाधिकारी, कार्यकर्ता, यहाँ तक कि वोटर के मन में संशय है कि वो वोट किसे करें। चीन एयर कंडीशनर है, उस पर आप लोग 26 तारीख को बटन दबा करके मुझे भारी मतों से विजयी बनाएं, संसद भेजने का कार्य कर सके।
नमस्कार, मैं निशांत मिश्रा और आप सभी Rewa story media देख रहे हैं। दोस्तों, वो समय आ गया जब भारत की जनता हमारे भारत को अगला प्रधानमंत्री देगी और तय करेगी कि हमारे भारत का अगला प्रधानमंत्री कौन बनेगा। इसी तारतम्य में हमारी टीम सभी प्रत्याशियों का इंटरव्यू कर रही है और गांव-गांव जाके सर्वे भी कर रही है कि जनता के मन में आखिर चल क्या रहा है, कौन-कौन से मुद्दे क्षेत्र के हैं, विकास हुए हैं या फिर नहीं हुए हैं। इसी तारतम्य में आज हम राष्ट्रवादी पार्टी से प्रत्याशी रंजन गुप्ता जी के पास आए हैं। इनसे तमाम मुद्दों पे बात करेंगे। पहले तो हमारे चैनल में आपका स्वागत है भैया।
जय हिंद। सबसे पहले तो मैं सभी सम्मानीय मतदाताओं को सादर नमन और प्रणाम करता हूं। और मैं तो यही कहूंगा कि पहले अगर आपके कुछ सवाल हो तो आप वो पूछ लें और इसके बाद मैं फिर अपनी बात रखूं।
हाँ।
नहीं तो
नहीं, पहला सवाल हमारा यही है कि आप थोड़ा अपने बारे में विस्तार से बताइए हमारे Rewa संसदीय क्षेत्र की जनता जनता के लिए अपने बारे में थोड़ा वो आपके बारे में जान सके।
साथियों और सभी सम्मानीय मतदाताओं, मेरा नाम रंजन गुप्ता है। मैं वर्तमान में Rewa नेहरू नगर का निवासी हूँ और लगभग 16 वर्ष की उम्र से समाजवादी विचारधारा से प्रेरित होकर के राजनीति में सक्रिय हुआ था। छात्र राजनीति में समाजवादी पार्टी से लेकर के मैं कई छोटी पार्टियां जो भाजपा कांग्रेस से हटकर लोगों के हक और अधिकार के लिए लड़ती रही हैं, उनके लिए संघर्ष करती रही हैं। ऐसे दलों में मैंने काम किया है और आज आपके बीच में पुनः एक बार प्रत्याशी के रूप में उपस्थित हूँ। मैं प्रत्याशी के रूप में इसलिए आया हूँ क्योंकि आज भाजपा, कांग्रेस और बहुजन जैसी पार्टियों के साथ टक्कर लेना, लोग कहते हैं कि आप को ये नहीं करना चाहिए था, लेकिन हकीकत चीज ये है कि आज भारतीय जनता पार्टी में जो प्रत्याशी आया है, और मैं चुनाव क्यों लड़ना चाहता हूँ उसके बारे में भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। भाजपा के अंदर जो प्रत्याशी आए हैं, आप पहले उनके बारे में जान लें। भाजपा ने तीसरी बार अपने उस प्रत्याशी महोदय को उतारा है और भारतीय जनता पार्टी में सिर्फ तानाशाह चल रहा है और हर तानाशाह को एक यस मैन की जरूरत होती है और इसी यस मैन के कारण तो वो सर्वप्रथम उन्होंने टिकट प्राप्त की है। दूसरा, उनका 10 वर्ष का आप कार्यकाल देख लें तो भारत सरकार की जो योजनाएं थी जिसके तहत सांसद अपने कुछ गांवों को गोद लिया करते थे, उनका विकास करते थे, उन 10 वर्षों में आज तक उन गांवों का विकास वो नहीं कर सके हैं। इसके पश्चात आप देख लीजिए जिले के अंदर हॉस्पिटल की व्यवस्था, यदि मरीज हॉस्पिटल में जा करके भर्ती होता है बड़ी मुश्किल से, तो उसको भी इलाज के लिए जब तक किसी सीनियर बड़े नेताओं के सिफारिश न करवा ले तब तक उसका इलाज नहीं हो सकता है। आप थाने में देख लीजिए, आपको रिपोर्ट लिखवानी हो, बिना पैसे के आपकी रिपोर्ट नहीं लिखी जाएगी। राजस्व विभाग देख लीजिए, यहाँ तक कि खसरे में अगर छोटा सा नाम भी गलत दर्ज हो गया तो बिना पैसे के आपके खसरे का सुधार नहीं होगा और उसके लिए भी 2 से 4 महीने का समय वो लगा देते हैं। यानी इन 10 वर्षों में कुल मिलाकर मूलभूत समस्याएं जनता के बीच में कुछ नहीं पहुंच पाई, जनता आज भी परेशान है। दूसरी ओर हमारे कांग्रेस के प्रत्याशी महोदय हैं, अभय जी को आप देख लीजिए, आज जिनका ये भरोसा नहीं कि वो कब तक कांग्रेस में रहेंगे और कब भाजपा ज्वाइन कर लेंगे या कब कौन सी दल में पहुंच जाएंगे। आज जनता उनसे ये उम्मीद कर रही कि वो संविधान बचाएंगे और संविधान के हक और अधिकार के लिए संघर्ष करेंगे, लोगों के लिए आवाज उठाएंगे। तो मेरा मतदाताओं से विनम्र निवेदन है कि जिस व्यक्ति का ये भरोसा नहीं है कि वो कब तक किस पार्टी में रहेगा, ऐसे व्यक्ति, ऐसे प्रत्याशी क्या संविधान की रक्षा करेंगे और कितना आप लोग के हक और अधिकार की लड़ाई लड़ेंगे। आप दोनों दल भाजपा कांग्रेस के नेताओं को देखा आपने, दोनों सिर्फ ठेकेदारी में व्यस्त हैं। ठेकेदारी के अलावा उनके पास जनता को समय देने के लिए एक घंटे का समय नहीं कि जनता के साथ बैठ करके ये पूछ सकें कि आपकी समस्याएं क्या है, जन समस्याएं क्या है। चुनाव के समय सिर्फ आपसे वोट मांगने आते हैं। तीसरा दल हमारे बीच में बहुजन समाज पार्टी, पंद्रह पचासी का नारा बहुजन समाज पार्टी देते थे। मान्य, मान्यवर कांशीराम साहब ने बहुजन समाज पार्टी का निर्माण कर किया, किया था। आज उस पचासी पंद्रह पचासी के नारे में पचासी की संख्या बहुजन समाज पार्टी ने खत्म कर दी है। पंद्रह पचासी की संख्या की जगह पर बहुजन समाज पार्टी में सिर्फ और सिर्फ माया जी का भार देखा जा रहा है, जिसकी जितनी माया उसको उतना टिकट। और यही आधार है कि आज बहुजन समाज पार्टी में भी बहुजन समाज पार्टी ने किसी बाहरी व्यक्ति को प्रत्याशी बनाया है। आज तीनों दलों के पदाधिकारी, कार्यकर्ता, यहाँ तक कि वोटर के मन में संशय है कि वो वोट किसे करें। तीनों दलों के पदाधिकारी, कार्यकर्ता, वोटर अपने नेताओं को, अपने प्रत्याशी को वोट देना नहीं चाहते हैं। और इस रीवा जिले की आम जनता के हक और अधिकार के लिए जिन लोगों ने संघर्ष करके इस रीवा जिले का नाम रोशन किया, ये रीवा जिला हमेशा भी इतिहास लिखता चला आया है, ऐसे लोगों के लिए मैं आपके बीच में प्रत्याशी के रूप में उपस्थित हूँ और आप लोग से विनम्र निवेदन करूंगा कि मेरे चुनाव चिन्ह जो ईवीएम मशीन के हुए छह नंबर पर मेरा चुनाव चिन्ह एयर कंडीशनर है, उस पर आप लोग 26 तारीख को बटन दबा करके मुझे भारी मतों से विजयी बनाएं, संसद भेजने का कार्य कर सके, ताकि मैं इस रीवा लोकसभा क्षेत्र के हर व्यक्ति के हाथ में रोजगार, हर खेत को पानी, हर नौजवान जो पीढ़ी है उसको कहीं ना कहीं शिक्षा और हर इस रीवा जिले के लोकसभा क्षेत्र के अंदर आने वाले विधानसभा के अंतर्गत एक एक कन्या महाविद्यालय और कन्या विद्यालय का निर्माण करवा सकूं, यही मेरी प्राथमिकता है।
जैसा कि आपने किसानों की बात की और नौजवानों की, नौजवान इस समय नशे की गिरफ्त में देखे जा रहे हैं, गांव-गांव तक नशा फैल गया है, विशेषकर ये मेडिकल नशा, कोरेक्स वगैरह। इसके लिए आप क्या करेंगे? और किसान में देखा गया है एक बड़ी समस्या आवारा मवेशियों की देखी जा रही है, उसके लिए आप लोग की क्या प्लानिंग है?
देखिए, किसान, नौजवान, ये हमारी प्राथमिकताएं रही हैं और हमारी विचारधारा, जिस विचारधारा से मैं जुड़ा भी था, वहाँ पे किसान को अन्नदाता कहा जाता था। और ये एक भाजपा की सरकार है जो किसानों को अन्नदाता नहीं मानती, अब तो उन्हें सिर्फ और सिर्फ एक कहते हैं व्यापारी मान के चल रही है। और उसी का नतीजा है कि आप देख लीजिए कि आज दिल्ली के अंदर कितने किसान मार दिए गए थे, भाजपा को उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। कितनी बार किसान आंदोलन हुआ, भाजपा ने एमएसपी पे कोई ऐसा कानून नहीं लाया, लगा, लाया कि हर अनाज पर वो एमएसपी दे सके। आप बात कर रहे हैं जिले की नशे की, तो देखिए भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट रूप से चाहती है कि इस मध्य प्रदेश में नहीं, हिंदुस्तान के अंदर नशे का बोलबाला रहे। वो मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर प्रशासन चाहे, पुलिस चाहे, तो मंदिर के बाहर की एक चप्पल तक नहीं चोरी हो सकती है, तो नशे का कारोबार तो वो चाहे तो एक दिन में बंद हो सकता है।
लेकिन भाजपा चाहती है कि नशे का कारोबार चलता रहे और वो इसलिए चाहती है कि जब नौजवान पीढ़ी नशा करके अपने भविष्य के बारे में नहीं सोचेगी, अपने आने वाली पीढ़ी के बारे में नहीं सोचेगी, अपने माँ बाप के बारे में नहीं सोचेगी, अपने रोज़गार के बारे में नहीं सोचेगी तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ उसके पास एक काम रहेगा कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के पीछे जयकारा लगाना और उनके लिए जय जयकार करना।
क्योंकि आप एक व्यापारी वर्ग से खुद आते हैं, क्या आपको लगता है कि व्यापारी वर्ग को वर्गों के लिए क्या वो मूलभूत सुविधाएँ प्रदान की गई किसी पार्टी द्वारा जो उनको मिलनी चाहिए?
देखिए, चूँकि मैं खुद व्यापारी वर्ग से हूँ, आप बता ही रहे हैं, कभी व्यापारी वर्ग भारतीय जनता पार्टी में सर्वोच्च स्थान पर रहा करता था, कांग्रेस में भी सर्वोच्च स्थान पर रहा करता था, लेकिन आज व्यापारी वर्ग के लिए सिर्फ़ एक कहावत प्रचलित हो गई है हर राजनीतिक दलों में और यहाँ तक कि आम जनता में अवधारणा बना ली गई है कि नींबू आमा, जो यहाँ की लोकल भाषा में बोला जाता है कि नींबू आमा और बनिया, आप उसको जितना दबाओगे वो उतना रस देगा। लेकिन जब तक, जब से ये नींबू आमा और बनिया की कहावत प्रचलित हुई है, आज व्यापारी को इतना दबा दिया गया है कि साहब नींबू का छिलका से लेकर के, अंदर का गूदा से लेकर के अब बीज आ गया है और उस बीज का भी छिलका उतर चुका है। आज मैं व्यापारियों के वजूद के साथ साथ मैं रमेश कुशवाहा के लिए, मैं दिनेश दाहिया के लिए, मैं अजीत कोल के लिए, मैं ऐसे लोगों के लिए संघर्ष करने जा रहा हूँ और उन लोगों के लिए वो बीज इस राजनीतिक धरती पे बोने जा रहा हूँ जो आने वाले समय पे सभी राजनीतिक दल ऐसे लोगों को टिकट भी देंगे और ऐसे लोगों को आगे भी बढ़ाने का कार्य करेंगे। और रही व्यापारिक वर्ग की बात, यदि व्यापारी भाइयों ने मुझे सम्मानित जगह पे पहुंचा दिया और सभी लोगों ने मिलकर पहुंचाया, तो मैं आपसे वादा करता हूं कि किसी भी व्यापारी और किसी भी ऐसे गरीब वर्ग को जो वंचित वर्ग है, लोग हाथ लगाने से पहले एक बार सोचेंगे कि यदि उन पर अत्याचार करते तो कहीं ऐसा ना हो कि वो अत्याचार का परिणाम मुझे भुगतना पड़े। जो आज की डेट में आपने देखा होगा कि जो गरीब वर्ग, वंचित वर्ग है, वो थाने जाता है रिपोर्ट दिखाने के लिए तो थाने से बाहर भगा दिया जाता है। बलात्कार हो जाते हैं तो महीनों बलात्कार की रिपोर्ट नहीं लिखी जाती है। तो वो गरीब और वंचित वर्ग को लोग हाथ लगाने से डरेंगे और उनके हक और अधिकार के लिए जहां पे भी मेरे को खड़ा होना पड़ेगा, मैं हमेशा खड़ा रहूंगा। जय हिंद, जय भारत।
चलिए, तो हमारे साथ ये राष्ट्रवादी पार्टी के रीवा संसदीय सीट से प्रत्याशी थे रंजन गुप्ता जी। इन्होंने अपने विचार हमारे साथ साझा किए। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, हम फिर मिलेंगे, तब तक करिए आप हमारा इंतज़ार। धन्यवाद।